हाँ जी, गुड इवनिंग। अभी एक उड़ती उड़ती खबर सुनी मैंने, पार्लियामेंट के अंदर ये प्रपोजल रखा गया है कि अलग अब कॉलेजेस बनाए जाएंगे जहाँ पे सीए कोर्स से कंपेटिटिव कोर्स प्रोवाइड करा जाएगा, करिकुलम प्रोवाइड करा जाएगा, और इन कॉलेजेस को बोला जाएगा Indian Institute of Accounting. और ये क्यों बनाए जा रहे हैं? सीए कोर्स की मोनोपोली को ख़त्म करने के लिए बनाए जा रहे हैं। ठीक है जी, करिए, ख़त्म करिए मोनोपोली को, कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पे कर नहीं पाएंगे आप। क्यों नहीं कर पाएंगे? उसके पीछे एक डिटेल्ड लॉजिक है, हमारी ज़िद नहीं है, लॉजिक है। समझिए क्यों। ये मैं video उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जो कि ये कहीं ना कहीं एंग्जाइटी में बैठे हुए हैं कि ये कोर्स आने के बाद IIA अगर आ जाता है, अगर कॉलेजेस बन जाते हैं, तो हमारे कोर्स में हमने जो भी पढ़ रखा है, इतनी मेहनत करके हम सीए बन रहे हैं, क्या डिग्री की वैल्यू तो नहीं खत्म हो जाएगी? कभी भी नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? समझिएगा लॉजिक के साथ। देखिए, अभी आप हमारे कोर्स की बात करेंगे सीए कोर्स की, तो यहाँ पे होता क्या है? यहाँ पे पहले एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है, ज़्यादा आसान भी नहीं होता, ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं होता, बट कंपैरेटिवली अगर बात करेंगे तो क्रैक हो जाता है, बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं आती। ये क्रैक करने के बाद आपका इंटर लेवल का एग्जामिनेशन होता है एंड then final level का एग्जामिनेशन होता है। ये दोनों ही एग्जामिनेशन डिफिकल्ट होते हैं क्रैक करने के लिए, और क्योंकि सारे बच्चों को पता होता है डिफिकल्ट होते हैं क्रैक करने के लिए, तो बच्चे मेहनत से पढ़ते हैं, अच्छे से पढ़ाई करते हैं। और जो भी इंसान सीए बन के निकल जाता है, पूरी दुनिया को ये चीज़ पता होती है कि जो भी चीज़ पढ़ाई जा रही थी वो यहाँ पे पढ़ी भी जा रही है। ये कोई वैसा ठप्पा मारने वाला कोर्स नहीं है कि आपको बस ठप्पा मिल गया, आपके हाथ में डिग्री आ गई है, नॉलेज आपके पास नहीं है। यहाँ पे बहुत ही कम चांसेस निकल के आते हैं कि आपने नॉलेज गेन नहीं करी हो और आप ऐसे ही सीए बन गए हो। तो ये चीज़ सीए की डिग्री के साथ ऑटोमेटिकली चलती है कि अगर इंसान सीए बन गया है तो उसको Taxation की, ऑडिटिंग की, अकाउंटिंग की, इन सारे फील्ड्स में अच्छी खासी नॉलेज होने वाली है। और ये आपको किसी को बताने की ज़रूरत नहीं होती, सबको पता है। और यही आज के टाइम पे हमारी सबसे बड़ी एसेट है। यही चीज़ हमें नौकरियाँ भी दिलवाती है, हमें बिजनेस भी दिलवाती है, और मल्टीपल तरीकों से जैसे भी हम इनकम कमाना चाहते हैं कमाने के ज़रिए दिलवाती है। बात करिए IIA वाले कोर्स की, जिसको करने के बाद आपको बोला जाएगा CPA। अब यहाँ पे बोला जा रहा है आप दोनों को सेम राइट दे दिए जाएंगे, यानी कि आप भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप भी Taxation में, ऑडिटिंग, अकाउंटिंग, इन फील्ड में काम कर सकते हैं, ये भी शायद कर पाएंगे कल को जाके। अब यहाँ पे ना बहुत ही ज़्यादा वेरिएबल्स निकल के आ रहे हैं, जिसकी वजह से आज के टाइम पे मुझे लगता है आपके लिए बिल्कुल भी थ्रेट नहीं है। पहली चीज़, कॉलेजेस आप बनाएंगे, कितने टाइम में बनाएंगे? IIMs की बात करेंगे तो पहला 1961 में बना था और 60 ईयर्स डाउन the line आज के टाइम पे 20 IIMs हैं, जिनकी प्रोडक्शन कैपेसिटी कितनी निकल के आती है, कुछ भी नहीं है। MBAs अगर आप देखेंगे हर साल आपके 10-10 लाख बन जाते हैं, बट अकेले IIMs नहीं बना रहे, उसके साथ साथ हज़ारों और कॉलेजेस हैं। इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर आप अकाउंटिंग के लिए, Taxation के कोर्स के लिए नहीं बना सकते प्रैक्टिकली, अगले 50 साल तक तो नहीं बना सकते। That is what I personally feel, because in courses की अगर आप बात करेंगे तो आज के टाइम पे पूरे वर्ल्ड में ही आपको ये काफ़ी ज़्यादा कॉरस्पॉन्डेंस कोर्स की तरह देखेगा, जहाँ पे बच्चों को ज़्यादा पे नहीं करना पड़ता। IIMs में, IITs में 20-20 लाख की फीस निकल के आती है, जो कि इन कोर्सेज में नहीं निकल के आती है। एक डेढ़ दो लाख में पूरा का पूरा कोर्स कंप्लीट हो सकता है अगर आप कोचिंग के बिना की बात करेंगे तो। कोचिंग जिसको लेनी है वो लेता है, नहीं लेनी होती है नहीं लेता है, खत्म बात।
अब आते हैं वापस उसी पॉइंट पे कि ये जो IIA वाला आपका इंस्टीट्यूट आने वाला है, अगर ये टिपिकल IIMs की तरह, IITs की तरह चलने वाला है, तो यहाँ पे स्ट्रक्चर क्या होने वाला है कोर्स का? एंट्रेंस एग्जामिनेशन आपका बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है और उसके बाद आगे के जो भी एग्जाम्स होंगे वो टफ होंगे, लेकिन ऐसे नहीं होने वाले कि उसके बेसिस पे आप क्लियर ही ना कर पाएँ कॉलेज को। क्लियर सारे के सारे बच्चे ऑलमोस्ट कर जाएंगे। ये है मेन दिक्कत, कॉलेज को क्रैक कर पाना। अब अगर आप IIMs की बात करेंगे, IITs की बात करेंगे, तो इनके जो एंट्रेंस के एग्जामिनेशन हैं वो अकेले आपको IITs के लिए एलिजिबल नहीं बनाते, IIMs के लिए एलिजिबल नहीं बनाते। अगर वो नहीं भी क्रैक होते तो बहुत सारे और लाइन है कॉलेजेस की जिनमें आप जा पाते हैं, तो बच्चा उन एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए मेहनत करने को तैयार हो जाता है। इन एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए अभी तक आपका एक भी कॉलेज तैयार नहीं है। आपको पूरी फ्लीट कॉलेजेस की तैयार करनी होगी और वो तैयार करने से पहले आपको डिमांड के बारे में भी सोचना पड़ेगा कि इन प्रोफेशनल्स की इतनी डिमांड है कि आप इतने सारे कॉलेजेस बनाएं और इतने सारे कॉलेजेस जो भी आप कल को बनाएंगे उनकी फ़ीस क्या रखी जाएगी, बच्चे एंट्रेंस टेस्ट देंगे नहीं देंगे, इतनी मेहनत आपके वाले टेस्ट के लिए करना चाहेंगे नहीं करना चाहेंगे। एंट्रेंस का जो टेस्ट है बहुत आसान आप रख नहीं सकते क्योंकि कॉलेज में इंटेक कैपेसिटी कम होती है। कॉरस्पॉन्डेंस कोर्स में इंटेक कैपेसिटी की ज़्यादा दिक्कत नहीं निकल के आती क्योंकि आपको कॉलेज में सीट नहीं प्रोवाइड करनी, बट इनमें दिक्कतें निकल के आएंगी। तो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जब तक आप नहीं बनाते ये दिक्कतें निकल के आएगी। और मैं कह रहा हूँ एक पल को लेटर से हाइपोथेटिकली इन्होंने बना दिया, जितना इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना था बना दिया, पचास कॉलेजेस बना दिए और उनमें अब एंट्रेंस आपकी चालू हो चुकी है। सबसे बड़ी दिक्कत क्या निकल के आएगी मेरे हिसाब से, एंट्रेंस एग्जामिनेशन लेटर से बहुत टफ रखा जाता है, जो कि रखना पड़ेगा ही अगर आप कॉलेज की सीट्स को ढंग से डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो। ये बहुत ज़्यादा टफ रखा गया है। उसके बाद एक बार अगर बच्चा घुस जाता है और उसको एश्योरेंस मिल जाती है कि अब तो मैं फेल नहीं होने वाला, अब तो मैं सीपीए बन के निकलूंगा ही निकलूंगा, तो क्या वो उतनी मेहनत से पढ़ाई करेगा जितने सीए कोर्स के बच्चे पढ़ रहे होंगे, जब उनको पता है कि वो यहाँ पे भी फेल हो सकते हैं, यहाँ पे भी फेल हो सकते हैं? नहीं। अकाउंटिंग, Taxation, ऑडिटिंग, ये सब्जेक्ट्स जो है ना, आपको क्या लग रहा है आज के टाइम पे हम ही पढ़ रहे हैं? नहीं, दुनिया भर के कोर्सेज हैं जिनमें अकाउंटिंग, ऑडिटिंग, Taxation सब कुछ पढ़ाई जाती है, प्रोबेबली उतनी ही डिटेल में पढ़ाई जाती है जितनी आपको पढ़ाई जाती है, उतना ही सिलेबस उनका भी निकल के आता है उन कोर्सेज का, लेकिन वहाँ पे कोई पढ़ता नहीं है। ये दिक्कत निकल के आ जाती है। वहाँ पे पास्ट टेन ईयर्स के पेपर बच्चे देखते हैं, एग्जाम को पास करते हैं, डिग्री लेके आ जाते हैं और उन डिग्रीज़ की वैल्यू नहीं होती है। आपने बी कॉम की डिग्री भी करी है, वहाँ पे भी आपने Taxation पढ़ रखी है, लेकिन अपने आप से पूछिए कि वहाँ पे पढ़ी थी आपने क्रैक करने के लिए एग्जाम्स को? नहीं पढ़ी थी। तो बी कॉम में Taxation का एक्सपर्ट कभी भी किसी इंसान को क्यों नहीं माना जाता, अब आपको शायद समझ आ रहा होगा। और सीए में क्यों माना जाता है वो भी आपके सामने रीज़न निकल के आ जाता है। तो एंट्रेंस एग्जामिनेशन ईजी नहीं रखा जा सकता, नहीं तो सीट्स कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ये टफ रखेंगे तो आपके पाँच दस कॉलेजेस जो कि आपको थोड़ा टाइम लगेगा ये बनाने में भी, सिर्फ इनके लिए टफ एग्जामिनेशन के लिए कौन प्रिपेयर करेगा कौन नहीं करेगा वो क्वेश्चन की तरह निकल के आता है। लेटर से आपने ज़्यादा कॉलेजेस बना भी लिए, बच्चे घुस भी गए, तो उसके बाद अगर ये एग्जाम्स को आपने उतना ही डिफिकल्ट रखा जितना सीए में रखा जाता है तो बच्चे पढ़ तो लेंगे, लेकिन यहाँ पे बच्चे घुसना क्यों चाहेंगे। ऐसा कोर्स यहाँ पे है जहाँ पे फीस बहुत कम निकल के आती है, वो ही नहीं कर लेंगे बच्चे, आर्टिकलशिप भी हो जाती है, प्रैक्टिकल एक्सपोजर भी हो जाता है, इंडस्ट्री को पता है कि ये वाले जो बच्चे हैं ये इंडस्ट्री में ऑलरेडी काम करके आ रहे हैं, तो इनको प्रैक्टिकल नॉलेज भी है, इनको नहीं होने वाली कंपैरेटिवली उतनी प्रैक्टिकल नॉलेज।
एंड फाइनल सबसे बड़ी दिक्कत क्या निकल के आएगी, जैसे कि मैंने आपको बताया मल्टीपल कोर्सेज में यही करिकुलम निकल के आता है जो कि हमारे सीए कोर्स के अंदर है, लेकिन यहाँ पे एक्चुअली बच्चे इसको पढ़ते हैं, बाकी कोर्सेज में नहीं पढ़ते। आप एक चीज़ अपने दिमाग में डाल लीजिएगा, सीए की डिग्री आपको काम नहीं दिलवा रही है, वो आपको जॉब दिलवा सकती है, बिजनेस हल्का सा दिलवा सकती है, लेकिन अगर आपके पास नॉलेज नहीं होगी, आप काबिल नहीं होंगे, तो सीए की डिग्री भी आपके घर में रखने के लिए ही काम आएगी, दीवार पर टांगने के लिए ही काम आएगी, इनकम आप उससे नहीं कमा पाएंगे। मेन आपकी नॉलेज है। मैं कह रहा हूँ कल को जाके लेटे से सब कुछ इनके फेवर में निकल के आ जाता है, कुछ नया तो नहीं पढ़ लेंगे ना, Taxation में जितना आपको पढ़ाया गया उससे ज़्यादा है ही नहीं, तो ये अलग क्या पढ़ लेंगे। और अगर नॉलेज आपकी अच्छी निकल के आती है तो मार्केट में आपकी नॉलेज के बेसिस पे आपको काम मिलेगा, आपकी डिग्री के बेसिस पे नहीं मिलेगा। तो चाहे आप सीए हो चाहे CPA हो, अगर नॉलेजेबल हैं तो कोई भी इंसान आपको इनकम कमाने से नहीं रोक सकता, और अगर नॉलेजेबल नहीं है तो चाहे ये ले लीजिए चाहे ये ले लीजिए, कुछ भी नहीं होने वाला। तो अगर मेरी माने तो अपने मन से ये डर निकाल लीजिए कि कल को ये आ जाएंगे, ये भी हमारे साथ कम्पीट करेंगे, हमारी मोनोपोली ख़त्म हो जाएगी। मैं कह रहा हूँ हमें मोनोपोली की ज़रूरत नहीं है। हमारा कोर्स इस तरीके से डिज़ाइन कर रखा है कि हम ना चाहते हुए भी पढ़ जाते हैं, और क्योंकि हम पढ़ जाते हैं यही हमारी सबसे बड़ी एसेट बन जाती है। मार्केट में जाने के बाद दुनिया को जो पता है कि Taxation के लिए जाना है सीए के पास जाना है, ऑडिटिंग के लिए जाना है सीए के पास जाना है, इन चीज़ों की वजह से हमें पेपर पे साइन करने का राइट हमारे लिए रिजर्व्ड हो, ये कहीं पे भी लिखा होने की ज़रूरत नहीं है। Taxation की कंसल्टेंसी की अगर आप बात करेंगे तो आज के टाइम पे ये सी एस के लिए रिजर्व नहीं करी गई है, कोई भी इंसान कर सकता है, बीकॉम वाले ग्रेजुएट कर सकता है, टेंथ पास इंसान कर सकता है, कोई भी इंसान कर सकता है। लेकिन अगर लोग हमारे पास आते हैं तो क्यों आते हैं? क्योंकि उनको पता है कि हमारे पास नॉलेज है। और इस चीज़ पे अगर सीए कोर्स करने के दौरान आपका फोकस रहा तो कोई भी कोर्स क्यों ना आ जाए, CPA, CPPA, कुछ भी क्यों ना आ जाए, आपको फ़र्क नहीं पड़ने वाला। तो दोबारा से पढ़ाई करनी चालू कर दीजिए, एग्जाम्स पास आने वाले हैं। मिलेंगे अगली वीडियो में। Take care of yourself, good night.